So now we will talk about the size of plots. Size of plot really matters. कैसे? ए फोर पेज पे यूजुअली आपके प्रिंटिंग की ऑप्शन चलती है when you have a journal या बुकलेट या कुछ भी जो होता है, ठीक है। अब आपने क्या करना होता है, जब भी कोई प्लॉट को आप सेव करते हैं you should keep in mind कि ए फोर साइज़ का साइज़ क्या है। अब मैं यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ओपन करता हूँ which is one of the best software जो आपको हर किस्म की डायमेंशन में इंफॉर्मेशन देता है। बड़ी गौर से देखिएगा चीज़ को। ये है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, मैं इस पर न्यू फाइल ओपन करता हूँ, न्यू ब्लैंक डॉक्यूमेंट है। ऑफ कोर्स मेरा एंड नोट जो है वो साथ आ जाता है भागा भागा। सो यहाँ पे ब्लैंक डॉक्यूमेंट को मैंने ओपन किया and now you will see कि पेज लेआउट में जाके यहाँ से आप इसका जो साइज़ है वो देख सकते हैं। यूजुअली लीगल नहीं होता, लेटर या ए फोर होता है। और अगर आप साइज़ देखें 8.5 टू 11 है, ऐसे ही है 8.5 टू 11, और यहाँ पे 8.27 टू 11.69। अब बात गौर कीजिएगा, ये मेरा ए फोर का पेज है, ठीक है। बड़ी गौर से समझिएगा बात को। यहाँ पे अगर मैं प्लॉट ऐड करना चाहता हूँ तो कैसे प्लॉट ऐड होते हैं? या तो प्लॉट इस तरीके से आता है आपका जब आप पेपर पब्लिश करते हैं, ऐसे ही है, नीचे को जितना मर्जी कर लें, या आपका प्लॉट इस तरीके से आता है जब आप पेपर पब्लिश करते हैं, समथिंग लाइक दिस, सेंटर में एक space and then you have another shape. So मैं इसे कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करता हूँ, नॉट हियर, यहाँ पे समथिंग लाइक दिस, ठीक है। या तो ऐसे प्लॉट आता है आपका या दूसरी तरीके से आता है, यही दो तरीके होते हैं ना। ये थोड़ा सा बड़ा हो सकता है, लंबा भी हो सकता है साइज में, according to the length of the page. अब मुझे एक बात बताएं, अगर आपके माइंड में पहले से हो कि ये प्लॉट्स के साइज हैं, इजंट इट बेटर कि आप उसी साइजेस पे अपने प्लॉट को सेव करें और उसी साइज पे अपने प्लॉट्स के फॉन्ट रखें? मिसाल के तौर पे आपने 16 बाई 16 का प्लॉट सेव कर लिया है, ओ भाई उसको श्रिंक करके यहीं पे तो लेके आना है आपने एंड में। Why are you doing that? So keep in mind कि जब आपने प्लॉट को सेव करना है, ये जो हमने साइज यहाँ पे प्लॉट का दिया विच रियली मैटर्स, ये वाला, it should be according to the needs of that page जहाँ पे आपका फाइनल प्लॉट जाना है। इवन दो ऑनलाइन भी होना है तो ऑफकोर्स आपको पता है आप डीपीआई बढ़ा दें, लेकिन ये वाला साइज वही रखें, डीपीआई बढ़ा दें 300 पे ताकि वो फटे ना। एंड सेकेंडली जब आपका प्लॉट बन रहा है ना, लुक ये वाला प्लॉट, जब आप साइज को सही तरीके से मेंटेन करेंगे देन ये फॉन्ट साइज भी मैटर करेगा। ये 10 या 12 के करीब करीब होना चाहिए, इससे ना बड़ा ना छोटा। अगर ये बहुत छुटकू सा हुआ तो क्या होगा, आपका प्लॉट कुछ इस तरीके से होगा। मैं भी ये प्लॉट को जो पीएनजी में बनाया है इसको वर्ड में लेके आता हूँ जस्ट टू शो यू कि क्या मसला होगा। फिर यहाँ पे ये मैंने प्लॉट सेव किया, अब देखिएगा ये जो मैंने प्लॉट सेव किया है, मैं बल्कि इसको अगले पेज पे ले जाता हूँ।
ये मैं इसको एंटर मार के अगले पेज पे ले जाता हूँ यहाँ पे, ठीक है। मैं यहाँ पे प्लॉट लेके आता हूँ, समथिंग लाइक दिस। लुक, ये प्लॉट इतना बड़ा आ रहा है, क्या बार प्लॉट इतना बड़ा आपने पेश करना है वहाँ पे? नहीं ना। We have to be very careful and that's why we need to do something like this. अब आप देखिएगा प्लॉट तो छोटा हो गया है, फॉन्ट्स कहाँ पे गए नज़र आ रहे हैं आपको? सो, अगर मुझे पहले पता हो कि ये मेरा बार प्लॉट है, I will take care about the fonts as well, ठीक है। इनको बोलते हैं एक्स लेब, वाई लेबल्स, एक्स लेबल्स। मैं आपको दिखाता हूँ, ये हैं वाई लेबल, ये है एक्स लेबल, ये है एक्स के टिक मार्क्स या एक्स के टिक लेबल्स और ये है वाई के टिक लेबल्स। ये बाकायदा आप चेंज कर सकते हैं आर के अंदर, यहीं पे इसी प्लॉट के अंदर आप चेंज कर सकते हैं। कैसे? अगर मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं, यहाँ पे हम लिखते हैं change the font sizes in G G plots in R. मैं ये लिखता हूँ, ऑफ कोर्स ये सामने मेरे पास आ जाएगा, जी जी प्लॉट टू की पूरी की पूरी हमारे पास गाइड आ चुकी है, but usually I would recommend कि आप स्टैक ओवरफ्लो देख लें या यहाँ से ये चेक कर लें। यहाँ पे इन्होंने बताया हुआ है एक्सिस टेक्स्ट एक्स के एलिमेंट कितने रखने हैं, एंगल क्या होना है और उसका टेक्स्ट का साइज क्या होगा, समथिंग लाइक दिस। तो ये थीम के अंदर चेंजेस आप कर सकते हैं लाइक दिस। देखिएगा मैं इसको कॉपी करता हूँ, थीम जहाँ पे मैंने लिखा है, सो दिस इज थीम, ठीक है। मैं इसको अगले पेज, अगले लाइन पे ले जाता हूँ, थीम के अंदर ये चेंजेस होंगी सारी। बल्कि इसकी बजाय हम एक और काम कर लेते हैं, यहाँ पे थीम रख के इसके अंदर, इसके अंदर ये वाले पेज पेस्ट कर देते हैं। अब देखिएगा यहाँ पे मैंने 19 के एंगल पे जूम करके प्लॉट को चेंज किया है। मैं इसको थोड़ा सा ऐसे लेके आता हूँ ताकि आप इसको देख सकें। अब देखिएगा यही प्लॉट है, लेकिन अब क्या होने वाला है इसके साथ, you will see. Control enter, and there is something wrong with the plus sign somewhere, let me see. So we have theme, यहाँ पे कुछ गड़बड़ है, सो लेट्स सी, यहाँ पे ब्रैकेट बंद नहीं हुई। आई एम होपफुल ये इसको करेक्ट कर देगा। No, not this one. So we have theme elements, ये आ गया हमारे पास, ये आ गया हमारे पास दूसरा। I will just copy the whole code from here just to have an idea कि everything is working fine. So मैं यहाँ से इसको पेस्ट करता हूँ एंड लेट्स सी।
एंड ये पी वन में, सॉरी ये पी वन में सेव हो रहा है, इस वजह से हमें नहीं नज़र आ रहा। तो मैं यहाँ पे इसके एंड पे अगर कॉलन सेमी कॉलन पी वन लिखूंगा then hopefully it will update it here. Yes, semi colon का मतलब है इसे सेव भी करो और चलाओ भी, सेमी कॉलन पी वन, ठीक है। अब आप देखें मैंने 90 के एंगल पे मोड़ दिया सभी को, कैसे? ये वाली चेंज के साथ। आप इसको 45 पे भी मोड़ सकते हैं, ठीक है। And you can also change the size. आप चेक करें कि इनका साइज 20 है ना, इसी को मैं 12 भी कर सकता हूँ। देखिएगा चेंज हो रहा है ना साइज यहाँ पे। So I need to keep in mind कि ये किस तरीके से चल रहा है। एंड देन ऑफ कोर्स ये मैंने किसके साथ किया है, एलिमेंट टेक्स्ट के साथ। और टेक्स्ट एलिमेंट कौन सा है मेरे पास, अगर आप गौर करें वाई और एक्स दोनों हैं। अगर मैं इसको 25 करता हूँ, लुक हो गए जी सारे चेंज, टेक्स्ट के एलिमेंट सारे के सारे बड़े हो गए हैं। अगर मैं इसको 20 करता हूँ it will be like this. So now you can just put your values here, 14 15 whatever you want to do, आपका फॉन्ट साइज चेंज हो जाएगा। यही नहीं, अभी और सुनिए, आप फॉन्ट साइज को चेंज करने के बाद उनकी टाइप भी चेंज कर सकते हैं। So think about text elements inside R and everything will be ready, ठीक है। ओके, होपफुली आपको ये समझ आ गई होगी। एंड I know कि ये लेक्चर थोड़ा सा, आ, लंबा चला है, बट आई कैन अंडरस्टैंड कि आर को सीखना आसान नहीं है अगर आप चेंजेस अपनी मैनुअली करना चाहते हैं।